अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Adnan Khan and you are watching Smart Movies Walk channel. आज का हमारा टॉपिक है greater israel. आपने सोशल मीडिया इंटरनेट पे एक greater israel का अलग ही मैप देखा होगा। तो क्या है ये मैप और कितनी कंट्रीज़ आती हैं इस मैप में और कितनी कंट्रीज़ पे इसराइल अपना कब्ज़ा करना चाहता है, सभी कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आप मस्जिद अल अक्सा के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारी पिछली वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको greater israel की हिस्ट्री से बताने की कोशिश करूंगा कि ये मैप कहाँ से आया और ज्यूज़ इस ज़मीन पर क्यों कब्ज़ा करना चाहते हैं। अगर हिस्ट्री को उठाकर देखा जाए तो सबसे पहले दाऊद अलैहिस्सलाम ने फ़लस्तीन और इसराइल वाले एरिया को फ़तेह किया और एक बहुत ही बड़ी सल्तनत कायम की जिसको यूनाइटेड किंगडम ऑफ जेरूसलम भी कहा जाता है। दाऊद अलैहिस्सलाम को क्रिश्चियन और ज्यूज़ में डेविड के नाम से जाना जाता है, जबकि इस्लाम में इन्हें दाऊद अलैहिस्सलाम के नाम से जाना जाता है। दाऊद अलैहिस्सलाम को जेरूसलम के सेकंड किंग के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म टेंथ सेंचुरी बीसी में हुआ और इनकी डेथ नाइन्थ सेंचुरी बीसी में जेरूसलम में हुई। जिस तरह हमारे पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल हुआ, उसी तरह से दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर किताब नाजिल हुई। दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद ये सल्तनत उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम के हिस्से में आई। सुलेमान अलैहिस्सलाम को क्रिश्चियन और ज्यूज़ में king soloman के नाम से भी जाना जाता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम जेरूसलम के थर्ड किंग माने जाते थे और सुनने में आता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जानवरों और जिन्नों से भी काम ले लिया करते थे। और अरब की हिस्ट्री में सुलेमान अलैहिस्सलाम को वर्ल्ड का one of the greatest ruler भी माना जाता है। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम की रूलिंग में किंगडम ऑफ जेरूसलम कुछ ज़्यादा ही बड़ी हो गई थी, जिसमें मिस्र का कुछ हिस्सा, सऊदी अरब का आधा हिस्सा, ईरान का आधा हिस्सा और पूरे जॉर्डन के साथ साथ कुछ सीरिया और turkey का हिस्सा भी इस महान सल्तनत में आता था। तो यही वजह है कि जो लोग ज्यूज़ धर्म में यकीन रखते हैं वो लोग सुलेमान अलैहिस्सलाम की हासिल की गई सल्तनत को दोबारा हासिल करना चाहते हैं और इसको इन्होंने अब नाम दिया है greater israel का। कहा जाता है कि ज्यूज़ की किताब तौरात में अल्लाह की तरफ से इनको एक बहुत बड़ी सल्तनत देने का वादा किया गया था। ये सारी कंट्रीज़ इस सल्तनत में आती हैं। जैसा कि मुस्लिम रिलीजन का मानना है कि क़यामत से पहले ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आएंगे और पूरी दुनिया में अपनी सल्तनत को कायम करेंगे, उसी तरह से ज्यूज़ का भी मानना है कि उनका एक मसीहा क़यामत से पहले यानी दुनिया ख़त्म होने से पहले इस दुनिया में आएगा और उनको वही मकाम वापस दिलाएगा जो सुलेमान अलैहिस्सलाम और दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में इनका मकाम हुआ करता था।
गाइज, अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि ज्यूज़ यानी यहूदियों का मसीहा कौन है और कब आएगा और क्या-क्या निशानी है उस मसीहा के आने की, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उस पर भी एक वीडियो आपके लिए बना दूंगा। तो गाइज़, यही सारी कहानी है greater israel map के पीछे, जो आपको सोशल मीडिया और इंटरनेट पर दिखाई देता है, जो कि एक्चुअली में ज्यूज़ हासिल करना चाहते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आई तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखना ना भूलें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे ये होगा कि आपको हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। मैं हूं ADNAN KHAN, आप देख रहे थे Smart Movies Walk channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।